नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
बैच वाइज भर्ती से रखे जाएंगे टीचर्स। विधानसभा क्षेत्र में प्राइवेट की तरह दो इंग्लिश मीडियम स्कूल। जो शिक्षा मंत्री ठाकुर ने कहा कि हर चुनाव क्षेत्र में प्राइवेट स्कूलों की तर्ज पर दो इंग्लिश मीडियम स्कूल शुरू किए जाने हैं। वहीं शिक्षकों की नियुक्ति करने पर उन्होंने कहा कि ऐसे स्कूल जहां बच्चों की अपेक्षा शिक्षकों की संख्या कम है, वहां पर स्टाफ की कमी को पूरा किया जाएगा। वहीं प्रदेश सरकार जल्दी इस दिशा में काम करने जा रही है। इसमें सबसे पहले सिंगल टीचर स्कूल और बिना शिक्षकों वाले स्कूल में बैच वाइज आधार पर खाली पद भरे जाएंगे। इसके साथ ही स्मार्ट कक्षाओं को लेकर कहा कि हायर एजुकेशन की तर्ज पर प्राइमरी स्कूलों में भी इसे शुरू किया जाएगा। वहीं शिक्षा मंत्री ठाकुर लालपानी में समग्र शिक्षा विभाग के कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि शिरकत कर रहे थे। हिमाचल लोक सेवा आयोग में भर्ती परीक्षा में नकल करने वाले अभ्यर्थी पंद्रह वर्ष के लिए होंगे ब्लैकलिस्ट। हिमाचल प्रदेश में अब क्लास वन, टू और थ्री की भर्ती परीक्षाओं में नकल करते हुए पकड़े जाने वाले अभ्यर्थी पंद्रह वर्ष के लिए ब्लैकलिस्ट होंगे। वह राज्य लोक सेवा आयोग ने क्लास वन, टू और थ्री की भर्तियों के लिए अधिसूचित किए गए नए नियमों में यह बड़ा प्रावधान कर दिया है। बता दें कि आवेदनों में फर्जी दस्तावेज लगाने और फर्जी केंद्र में स्टाफ से अभद्रता करने वाले अभ्यर्थी पर भी कड़ी कार्रवाई करने का प्रावधान कर दिया है। वहीं लोक सेवा आयोग से अधिसूचित नियमों के तहत अब भर्ती परीक्षा के दौरान अनुचित साधनों का प्रयोग करने और उत्तर पुस्तिकाओं में अश्लील चित्र बनाने या लेख लिखने वाले अभ्यर्थी भी नपेंगे। कुल्लू में अंदर से तीन पैराग्लाइडर पायलटों की आपात लैंडिंग, दो घायल, कल खराब रहेगा मौसम। हिमाचल प्रदेश में ऑरेंज अलर्ट के बीच शनिवार को कुल्लू में अंदर चलने से तीन पैराग्लाइडर पायलटों की आपात लैंडिंग हुई। वहीं पेड़ से टकराने से पायलट व एक व्यक्ति घायल भी हो गए। वहीं तियून में मुख्य संसदीय सचिव ऊर्जा सुंदर सिंह ठाकुर के साथ निरीक्षण करने गए बिजली बोर्ड के अधिशासी अभियंता पेड़ गिरने से चोटिल हो गए हैं। वहीं रोहतांग टनल में शनिवार को हल्की बर्फबारी हुई। बता दें कि राजधानी शिमला सहित प्रदेश के अन्य क्षेत्र में दिन भर धूप खिली रही। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने रविवार और सोमवार को प्रदेश में बारिश और ओलावृष्टि का येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं नौ मई से प्रदेश में मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान है। रोहित ठाकुर बोले, प्रदेश के सभी प्राथमिक स्कूलों में उपलब्ध होगी स्मार्ट क्लासरूम की सुविधा। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने शनिवार को केंद्रीय प्राथमिक पाठशाला लालपानी स्कूल सभागार में हुए कार्यक्रम में प्रदेश की तीन सौ पैंसठ केंद्रीय प्राथमिक पाठशालाओं के लिए C R C I C T सुविधा का शुभारंभ किया। उन्होंने कहा कि प्रदेश के सभी प्राथमिक स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम की सुविधा उपलब्ध करवाएगी। इस सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस अंत तक बारह सौ इकतालीस प्राथमिक पाठशालाओं में स्मार्ट क्लासरूम की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। वहीं आठ सौ इकसठ केंद्रीय प्राथमिक पाठशालाओं में स्मार्ट क्लासरूम की सुविधा उपलब्ध करवा दी है। वहीं कहा कि सरकार डिजिटल शिक्षा के माध्यम से हर स्कूल में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देगी। वहीं सभी इक्कीस सौ इक्कीस सौ दो केंद्रीय प्राथमिक स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम बनाए जाएंगे। सहकारी बैंक की जंजहैली शाखा में धोखाधड़ी करने वाले कर्मचारी निलंबित। राज्य सहकारी बैंक की जंजहैली शाखा में धोखाधड़ी करने वाले कर्मचारी भागमल चमन चपरासी को निलंबित कर दिया गया है। वहीं प्रबंध निदेशक श्रवण मांटा ने बताया कि जांच पूरी करने के बाद कर्मचारी के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई की जाएगी। वहीं खाताधारकों को गबन हुई राशि का हिसाब देने और सूद सहित पैसा लौटाने का उन्होंने आश्वासन दिया। बता दें कि प्रबंधन निदेशक ने बताया कि जिला मंडी की जंजहैली शाखा में बैंक कर्मचारी की ओर से की गई धोखाधड़ी के मामले पर प्रबंधन ने कड़ा संज्ञान लिया है।
टूटा सब्र का बांध, सड़कों पर उतरे स्कूल के छात्र, शिक्षकों की तैनाती मांगी। जिस सब्र का बांध टूटने पर आखिरकार राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला लांबू के विद्यार्थी शनिवार को सुबह साढ़े नौ बजे कक्षाएं छोड़कर सड़क पर उतर गए। वहीं अध्यापकों के अभाव में रोजाना विद्यार्थियों को दूर दराज के गांवों से स्कूल में पहुंचकर खाली बैठकर ही समय व्यतीत करना पड़ रहा है। हालांकि भाजपा सरकार के कार्यकाल में राजकीय माध्यमिक पाठशाला लांबू को वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला तो कर दिया गया, लेकिन लांबू स्कूल में स्टाफ की तैनाती नहीं की गई। अंतर्राष्ट्रीय सहभागिता से कौशल आधारित शिक्षा बढ़ाएगा हिमाचल। हिमाचल प्रदेश सरकार अंतर्राष्ट्रीय सहभागिता से राज्य में कौशल आधारित शिक्षा बढ़ाएगी। वहीं शनिवार को इस बाबत शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने पेनसिल्वेनिया ग्लोबल तथा एजुकेशन हब यानी कि पेन हब के प्रतिनिधियों के साथ समझौता ज्ञापन की औपचारिकताओं पर चर्चा करने के लिए बैठक की। वहीं शिक्षा मंत्री ने बताया कि हिमाचल प्रदेश के विद्यार्थियों को यूएसए में अध्ययन के अधिक अवसर मिलेंगे। वहीं प्रदेश सरकार नई शिक्षा नीति के तहत कौशल आधारित शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहभागिता पर ध्यान केंद्रित कर रही है। आईपीएल से पहले धर्मशाला स्टेडियम में होंगे प्रैक्टिस मैच, नई तैयारी के लिए आउटफील्ड की भी होगी परख। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम धर्मशाला में आईपीएल मैचों से पहले ही तैयारी की गई, नई आउटफील्ड की परखने के लिए प्रैक्टिस मैच करवाए जाएंगे। इसके तहत सात और आठ मई को एचपीसीए की सीनियर टीम के खिलाड़ियों के बीच प्रैक्टिस मैच होंगे। वहीं मैच के लिए जहां मैदान के आउटफील्ड को तैयार किया जा रहा है, वहीं आईपीएल मैचों के अलावा प्रैक्टिस मैचों के लिए पिचों को भी तैयार किया जा रहा है। वहीं इन मैचों में आउटफील्ड की स्थिति भी स्पष्ट हो जाएगी कि आउटफील्ड फास्ट है या फिर स्लो। शहीद प्रमोद को हजारों नम आंखों ने दी अंतिम विदाई, पिता व भाई ने दी मुखाग्नि। जम्मू कश्मीर के राजौरी में गत शुक्रवार को आतंकियों के आईआईडी धमाके के शहीद हुए हिमाचल प्रदेश के सिरमौर के सिलाई गांव के प्रमोद नेगी को हजारों नम आंखों ने शनिवार को अंतिम विदाई दी। वहीं राजकीय व सैन्य सम्मान के साथ शहीद का अंतिम संस्कार किया गया। बता दें कि इस दौरान समूचे गिरिपार इलाके प्रमोद अमर रहे और पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारों से गूंज उठा। वहीं शाम छह बज के पंद्रह मिनट के आसपास शहीद के पिता प्रमोद नेगी और छोटे भाई नितेश नेगी ने उन्हें मुखाग्नि दी। बता दें कि माता तारा देवी ने नोटों का हार पहना और गले लगाकर अपने लाल को विदा किया। विशेष मौके के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि पंद्रह मई तक बढ़ी। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय ने बीसीए सत्र दो हज़ार तेरह चौदह के छात्र छात्राओं को डिग्री पूरी करने को दिए गए परीक्षा देने के विशेष मौके में परीक्षा फॉर्म भरने की अंतिम तिथि को पंद्रह मई तक बढ़ा दिया है। वहीं विश्वविद्यालय ने एमबीबीएस की अनुपूरक परीक्षाओं के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तेरह मई अंतिम तिथि तय की है। बयालीस दिन से मनाली लेह मार्ग पर नहीं दौड़े वाहन और समय बर्फबारी ने बढ़ाई मुश्किलें। जब मई तक मनाली लेह मार्ग पर असमय बर्फबारी के दौर जारी रहा। वहीं मनाली लेह मार्ग को बहाल हुए बयालीस दिन हो गए हैं, लेकिन मनाली लेह मार्ग पर अभी वाहनों की आवाजाही शुरू नहीं हो सकी है। वहीं बीआरओ ने 25 मार्च को सामरिक महत्व के इस मार्ग को बहाल किया है। इसका नुकसान कुल्लू मनाली के पर्यटन कारोबार भी पड़ रहा है। वहीं सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण चार सौ सत्ताईस किलोमीटर लंबा मनाली लेह नेशनल हाईवे छह माह से अवरुद्ध चल रहा है। हालांकि सीमा सड़क संगठन ने इस बार रिकॉर्ड पच्चीस मार्च को मनाली लेह मार्ग को बहाल कर दिया था।
अब दीपक ताल के दीदार कर सकेंगे पर्यटक, पटसेवू तक सड़क मार्ग बहाल। जिस समुद्र तल से सैंतीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित लाहौल घाटी की दीपक ताल झील पर्यटकों के लिए बहाल हो गई है। वहीं मनाली और लाहौल की वादियों में सैर सपाटे कर पहुंचे पर्यटक अब दीपक ताल की भी दीदार कर सकेंगे। बता दें कि लाहौल प्रशासन ने दारचा से आगे पटसेऊ तक की सड़क यातायात के लिए बहाल कर दी है। हालांकि इस मार्ग पर सफर के लिए समय सारणी निर्धारित की गई है। वहीं सुबह नौ से दोपहर तीन बजे तक ही पर्यटक दीपक ताल की ओर आ जा सकते हैं। वहीं दीपक ताल मनाली लेह राजमार्ग पर स्थित एक छोटी सी झील है, जो जिस्पा से बीस किलोमीटर और केलांग से तैंतालीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। वहीं सर्दियों में यह झील पूरी तरह से जम जाती है। वहीं दीपक ताल का शांत जल बर्फ से ढकी चोटियों के शांत परिवेश को दर्शाते हुए एक दर्पण के रूप में कार्य करता है। शांता बोले वोट के लिए कांग्रेस आज जाति आधारित गणना का समर्थन कर रही। हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री शांता कुमार ने कहा कि पटना उच्च न्यायालय बधाई का पात्र है, जिसने बिहार सरकार की ओर से जाति आधारित जनगणना को रोक लगा दी है। वह जाति आधारित जनगणना एक महा अपराध है। वह भारत में हजारों जातियों और लाखों उपजातियां हैं, इससे पूरा देश लाखों जातियों में बढ़ जाएंगे। उन्होंने कहा कि अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बाद अंग्रेजों सरकार ने हमेशा के लिए भारत को गुलाम रखने के लिए दो नीतियां बनाई थी, वह हिंदू मुसलमान को लड़ाना और जातियों के आधार पर समाज को बांटना। वहीं उन्नीस सौ इकतीस में अंग्रेज सरकार ने इसी उद्देश्य से जाति आधारित जनगणना करने का निर्णय किया, लेकिन महात्मा गांधी के नेतृत्व में पूरे देश ने इसका विरोध किया। गोविंद ठाकुर बोले नगर निगम शिमला के चुनाव में हुई लोकतंत्र की हत्या। जब भाजपा के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व मंत्री गोविंद ठाकुर ने कहा कि शिमला नगर निगम चुनाव में लोकतंत्र की हत्या की गई है। वह जब चुनाव शुरू हुए थे तब लगभग तिहत्तर हजार मतदाता शिमला नगर निगम की सूची में सूचीबद्ध थे। उसके बाद यह बढ़कर लगभग तिरानवे हजार हो गई। इसके मुताबिक कांग्रेस पार्टी में नगर निगम चुनाव लड़ने के लिए लगभग बीस हजार वोट बढ़ाए गए हैं। वहीं इन वोटों की तादाद बढ़ने से नगर निगम चुनाव के परिणामों पर निश्चित रूप से प्रभाव पड़ा है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू हाल ही में विधानसभा का चुनाव लड़े हैं और उसके बाद उन्होंने नगर निगम शिमला में अपना वोट शिफ्ट कर लिया है। शिमला से जीत की हवा कर्नाटक ले जा रही कांग्रेस, क्या जाखू के बजरंगबली पार लगाएंगे नैया। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला और कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में करीब 2500 किलोमीटर की दूरी है। वह दूरी भले ही हजारों किलोमीटर की हो, लेकिन कांग्रेस नगर निगम शिमला चुनाव में जीत की हवा को कर्नाटक ले जाना चाह रही है। वह उत्तर प्रदेश से चली हवा दक्षिण भारत तक पहुंच सकेगी या नहीं, यह अपने आप में ही बड़ा सवाल है। वह सवाल यह भी है कि आखिर नगर निगम शिमला चुनाव और कर्नाटक विधानसभा चुनाव का आपस में क्या रिश्ता है। हिंदुओं का अपमान कर रहे मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष बिंदल ने जड़ा आरोप। जय माननीय मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू लगातार हिंदुओं का अपमान कर रहे हैं। वह विधानसभा चुनावों के बाद सुक्खू जी ने प्रदेश के बाहर जाकर कहा था कि संतानवे प्रतिशत हिंदू आबादी वाले हिमाचल प्रदेश ने हिंदूवादी संगठन भाजपा को हराकर कांग्रेस पार्टी की सरकार बनाई है। वह बेंगलुरु चुनाव में एक बार फिर सुक्खू जी ने कहा कि संतानवे प्रतिशत हिंदू आबादी वाले हिमाचल में हिंदूवादी संगठन भाजपा की हार हुई।
हस्तशिल्प उत्पादों को वैश्विक स्तर पर पहचान देगा हिमक्राफ्ट, तैयार होगी विपणन रणनीति। हिमाचल प्रदेश अपनी विभिन्न कलाओं और अब अच्छा अभिभूत कर देने वाले हस्तशिल्प उत्पादों के लिए प्रसिद्ध है। वह राज्य सरकार हिमाचल प्रदेश के हस्तशिल्प तथा हथकरघा उत्पादों को एक नए ब्रांड के रूप में वैश्विक बाजार में पहचान दिलाने तथा हिमक्राफ्ट को प्रोत्साहन प्रदान करने के लिए विपणन रणनीति विकसित करने पर विचार कर रही है। इससे राज्य तथा यहाँ के कारीगरों की आर्थिक को सुदृढ़ करने में मदद मिलेगी। वहीं वर्तमान प्रदेश सरकार हिमाचल प्रदेश राज्य हस्तशिल्प एवं हथकरघा निगम समिति समिति की एक नई पहचान प्रदान करने के लिए ठोस कदम उठा रही है, जिसके तहत राज्य के हथकरघा तथा हस्तशिल्प उत्पादों को अब हिमक्राफ्ट के ब्रांड नाम से जाना जाएगा। इस पहल से जहां कारीगरों को उनके हुनर के अनुसार उचित दाम मिलेंगे, वहीं प्रदेश की अर्थव्यवस्था को भी संबल मिलेगा। खालिस्तान आतंकी परमजीत सिंह की हत्या, हमलावरों ने सोसाइटी में घुसकर बरसाई गोलियां। जय खालिस्तान कमांडो फोर्स के प्रमुख परमजीत सिंह पंचवड़ उर्फ मल्लिक सरदार सिंह की शनिवार को गोली मारकर हत्या कर दी गई। बताया जा रहा है कि शनिवार सुबह दो अज्ञात बंदूकधारियों ने आतंकी को गोली मार दी। वहीं वारदात को अंजाम पाकिस्तान के लाहौर स्थित जोहार टाउन में दिया गया है। वहीं घटना के समय परमजीत जोहार कस्बे में सन, सनफ्लावर सोसाइटी में अपने घर के पास टहल रहा था। इसी दौरान बाइक सवार दो अज्ञात लोग आए और आतंकी पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। इस हमले में इस हमले में परमजीत गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं घायल को इलाज के लिए अस्पताल पहुंचाया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। ढाबा चलाने वाला सोहनलाल कैसे बना प्रश्न पत्र बेचने वाला दलाल, जानिए रोचक कहानी। जब भंग कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर के कार्यालय के बाहर ढाबा चलाने वाले सोहन सिंह दलाल बनने के पीछे की कहानी काफी रोचक है। वह सोहन सिंह ने पोस्ट कोड उन्नीस सौ उनचालीस जे ओ I T भर्ती परीक्षा में अपनी पत्नी को नौकरी दिलाने के लिए मुख्य आरोपी उमा आजाद से भर्ती परीक्षा का प्रश्न पत्र खरीदा। बताया जा रहा है कि सोहन सिंह ने दोस्तों और रिश्तेदारों से पैसे उधार लेकर करीब दो लाख रुपए में प्रश्न पत्र खरीदा था। वहीं उमा आजाद से प्रश्न पत्र खरीदकर सोहन ने इसे अप-, अपनी पत्नी शैलजा को दिया और शैलजा परीक्षा में पास हो गई। वहीं सोहन ने दलाल बनकर दो लाख की भरपाई के लिए आयोग के निलंबित वरिष्ठ सहायक उमा आजाद से कंप्यूटर और ऑपरेटर और जूनियर ऑडिटर का प्रश्न पत्र हासिल कर लिया। वहीं दलाल इन प्रश्न पत्रों को बेचकर दो लाख रुपए की भरपाई करना चाहता था। इस बीच एसआईटी ने उसे पेपर लीक मामले में गिरफ्तार कर लिया। चलिए चलते हैं आज की आखिरी खबर। राजधानी के दस केंद्रों में कल तीन अड़तीस सौ बासठ छात्र देंगे नीट, बायोमेट्रिक से लगेगी हाजिरी। जी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए रविवार को देश भर में और विदेशों में स्थापित किए गए परीक्षा केंद्रों में मेडिकल और डेंटल कोर्स में प्रवेश के लिए नीट करवाएगी। वहीं शिमला में जिले भर के विद्यार्थियों के लिए स्थापित किए गए दस केंद्रों में अड़तीस सौ बासठ छात्र परीक्षा देंगे। वहीं परीक्षा केंद्र में डेढ़ बजे के बाद किसी को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। वहीं बायोमेट्रिक से हाजिरी लगाई जाएगी। वहीं परीक्षा में एनटीए के तय किए गए नियमों के अनुसार ही परीक्षार्थियों को प्रवेश मिलेगा। दोस्तों आज की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।